नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel I T I three sixty degrees में। South eastern coalfield limited में जगह आई हुई है और इसमें अप्रेंटिसशिप की जगह आई हुई है। अच्छी बात यह है कि टेंथ पास apprentice के लिए आई हुई है और बहुत अच्छी कंपनी है ये। कोल्ड फील्ड का काफ़ी अच्छा जॉब रहता है और जब आप यहाँ से अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं, भविष्य में यहाँ पर नौकरी निकलती है तो अप्रेंटिसशिप वालों को जो है ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है। तो इसमें टेंथ पास होना चाहिए और कोई एग्ज़ाम नहीं देना है और फॉर्म भी आप लोगों को भरना तो है फॉर्म, बस उसकी कोई फ़ीस नहीं है, ना कोई इंटरव्यू है इसमें। तो कोई एग्ज़ाम भी नहीं, कोई इंटरव्यू नहीं है, फॉर्म बस आपको बहुत आसानी से अप्लाई करना है। अगर आप अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट पे हैं, रजिस्टर्ड हैं पहले के, तो आपको कुछ बहुत ज़्यादा करना नहीं है। अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हैं तो आप अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट पे पहले रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, प्रोफाइल कंप्लीट करानी पड़ेगी, उसके बाद आपको एक क्लिक पे आपका जो है फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। तो फॉर्म अप्लाई होना बहुत आसान है इसमें। तो बाकी पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगा। तो सबसे पहले तो आप सभी छात्रों से यही कहना चाहूँगा कि I T I apprenticeship job, private government, साथ में I T I की अपडेट, क्लासेस वगैरह और तैयारी वगैरह कराना, सब कुछ मैं कराता रहता हूँ। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, आप टेंथ पास उत्तीर्ण कक्षा के अभ्यर्थियों के लिए apprentice पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन आमंत्रित जो है आवेदन किए गए हैं। सबसे पहले बात करें तो इसमें data entry operator, domestic data entry operator के लिए जगह निकली हुई है पच्चीस, जनरल ड्यूटी असिस्टेंट के लिए, ऑफिस असिस्टेंट के लिए पच्चीस पच्चीस जगह निकली है। टोटल यहाँ पर सेवेंटी फाइव जगह है। सब बाकी कैटेगरी वाइज देख सकते हैं, general, O B C, S C, S T. अब यहाँ पर जो है आ, आप लोगों को पंजीकरण कैसे करना है, बस आपकी योग्यता टेंथ पास होना चाहिए, उसमें कोई सब्जेक्ट का लिमिटेशन नहीं है। पंजीकरण प्रक्रिया क्या है, सबसे पहले apprenticeship India dot G O V dot in इस वेबसाइट पे आपको अपना पंजीकरण करना है। हालांकि इसका पंजीकरण करना मैंने बता दिया है, एक बहुत अच्छा वीडियो मैंने बनाया है, अगर नहीं देखा है तो उस वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसको देख के आप अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट पे पंजीकरण कर लें। जिसका पहले से पंजीकरण है उससे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप पंजीकरण करेंगे, यहाँ पर थोड़ी सी प्रक्रिया भी बताइए पंजीकरण करने की, तो उसके बाद जो है आप पंजीकरण कर लेंगे, जिसमें अपना मेल आईडी और ये सारी चीज़ें हैं। तो पंजीकरण करने की प्रक्रिया वीडियो के माध्यम से बताया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आवेदन कैसे करना है आपको वो देख लीजिएगा। आवेदन ऑनलाइन पंजीकरण करने के बाद आपको लॉगिन करना है और एस्टेब्लिशमेंट सर्च में जाना है। एस्टेब्लिशमेंट सर्च पे जाएंगे तो वहाँ पर आप south eastern coalfield limited पे क्लिक करेंगे और संबंधित अपना जो है किस में आप अप्लाई कर रहे हैं, डेटा एंट्री ऑपरेटर में कर रहे हैं कि ऑफिस असिस्टेंट की जनरल असिस्टेंट में कर रहे हैं, तो वहाँ पर आप अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद आपका फॉर्म जो है वो कंप्लीट हो गया। आ, बाकी डिटेल आपका नाम, पिताजी का नाम, आधार नंबर, ये सारी चीज़ें आपकी प्रोफाइल से वो ले लेगा, ऑटोमेटिक ले लेगा वहाँ से। बाकी जो है फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है, तो देखिए तेरह फरवरी से फॉर्म स्टार्ट है और सत्ताईस फरवरी तक फॉर्म रात्रि के बारह बजे तक भरे जाएंगे। तो अभी काफ़ी दिन है, तो आपको अभी छः सात दिन है, तो आप लोग इसका फॉर्म जो है वो भर सकते हैं सत्ताईस फरवरी तक। अब बात करें पात्रता क्या है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ दसवां उत्तीर्ण होना चाहिए, टेंथ क्लास पास होना चाहिए और अप्रेंटिसशिप पहले कहीं नहीं की होनी चाहिए। एक बार आप अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं तो दोबारा अप्रेंटिसशिप नहीं होती है, तो अप्रेंटिसशिप आपकी नहीं होनी चाहिए कहीं से भी। फर्स्ट टाइम आप अप्रेंटिसशिप कर रहे होंगे और अठारह साल आपकी आयु होना चाहिए। चयन प्रक्रिया की बात करें तो चयन जो है वो आपका निर्धार जो है टेंथ दसवीं योग्यता परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर होगा और इसमें किस किसी प्रकार का कोई एग्जाम इंटरव्यू नहीं होने वाला है। अब वो जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा इसमें मेरिट में, तो आपके लिए आवश्यक जो है दस्तावेज का सत्यापन होना है, जिसमें आपका जो है सबसे पहले हाई स्कूल की मार्कशीट, पासपोर्ट साइज फ़ोटो, अभ्यर्थी के हस्ताक्षर, जन्मतिथि मतलब डी ओ बी सर्टिफिकेट, जाति और आधार नंबर और ट्रेड प्राथमिकता ढंग से दर्ज की होनी चाहिए, अपलोड करनी होनी। सबसे पहले ये चेक होगा। फिर एक आपका शपथ पत्र आपको बनवा के लेके जाना होगा। ये तब का काम है जब आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा। दस रुपये के स्टाम्प पेपर पर जो है आपको एक एफिडेविट लगाना पड़ेगा। प्रारूप इसी भी जो है पी डी एफ में दिया हुआ है। और अभ्यर्थी को जो है अस्पताल से एक चिकित्सा प्रमाण पत्र भी लेके बनवाना पड़ेगा। अभ्यर्थी को मूल दस्तावेज भी लेके जाना पड़ेगा और सारे मूल दस्तावेज जो हैं वो इतने तारीख से पहले पहले के जारी होने हुए होने चाहिए। और टिप्पणी है यहाँ पर कि एक वर्ष बाद प्रशिक्षण प्राप्त होने के बाद किसी भी स्थिति में आपको south field south eastern coalfield limited का कर्मचारी के रूप में स्वीकार नहीं किया जाएगा। मतलब आपको वहाँ पर परमानेंट रखने की कोई गारंटी नहीं है, ऐसा तो हर किसी में लिखा रहता है। बाकी छोटी छोटी चीज़ें यहाँ पर आप लोग इन्हें पढ़ सकते हैं। और बात करें फॉर्मेट इसमें दिए हैं नीचे, अभी इंग्लिश में भी दिया है ये, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं शपथ पत्र का दस रुपए की नोटराइज्ड पे ये नोटरी कराना है। ये शपथ पत्र पूरा करवा के अपना डिटेल भर के और नोटराइज कराना है इसे। तो ये है जो शपथ पत्र है। बाकी मेडिकल फॉर्मेट भी दिया है इसमें, तो सब कुछ दिया है। ये पी डी एफ आपको ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा और ग्रुप का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उससे भी ज्वाइन कर लीजिए व्हाट्सएप ग्रुप। और आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस कर लीजिए। इस वीडियो में से इतना ही, धन्यवाद।